अगर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप की स्क्रीन ख़राब हो जाती है तो आप HDMI cable के थ्रू अपनी स्मार्ट टीवी या फिर नॉर्मल जिसमें भी HDMI port है उसको आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के साथ ईजिली कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे मेरे ये अभी लैपटॉप में आपको यहाँ पे लाइनिंग दिख रही होगी, कुछ दिन बाद ये ऑटोमेटिक ही पूरा ब्लैंक हो जाएगा। तो इसके लिए आपको एक HDMI cable चाहिए और एक स्मार्ट टीवी या फिर नॉर्मल टीवी चाहिए जिसमें आपको HDMI port मिले, जिसकी मदद से आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन या फिर लैपटॉप की स्क्रीन को HDMI में कन्वर्ट कर सकते हैं। HDMI cable का एक पार्ट अपने लैपटॉप में और एक पार्ट अपनी टीवी के HDMI port में इंसर्ट करें। HDMI cable को इंसर्ट करते ही आपको अपनी टीवी का मोड चेंज करना है। जिस भी HDMI port में केबल इंसर्ट रहेगी वो पोर्ट आपको हाईलाइट दिखेगा, तो इस पर ओके करते हैं। ओके करते ही आप देख सकते हैं जो भी आप कंप्यूटर स्क्रीन में या फिर लैपटॉप में करेंगे वो आपको अपनी टीवी में शो होगा। तो आप बड़े आराम से अपनी कंप्यूटर स्क्रीन या फिर लैपटॉप की स्क्रीन को टीवी में शो कर सकते हैं।